हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक ब्रेकफास्ट की recipe लेकर आए हैं। ये एक snack की recipe है जिसे आप झटपट बनाकर रेडी कर लोगे और ये साबूदाने से बनने वाला बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट है और ये बनने में जितना आसान है और खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने 1 कप साबूदाने का लिया है। ये मेरे पास फाइन वाला साबूदाना है, इसको हमने भिगोना बिल्कुल नहीं है। नॉर्मल हमारा सूखे वाला साबूदाना हमने लिया है। इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। इसे हम नॉर्मल ऐसे ही बिना भिगाए हुए इसका पाउडर बना लेते हैं। इसको हम ग्राइंडर में डाल लेंगे और यहाँ से थोड़ा सा साबूदाना, अगर आप साबुत वाला पसंद करते हो तो इसे डाल सकते हो। मैं थोड़ा सा 1 चम्मच के करीब रोक रही हूँ, बाकी का सारा हम पीस लेंगे। इसका हमने पाउडर बना लेना है। अब एक मैंने बड़े वाला बाउल लिया है। साइज़ में आप थोड़ा बड़ा लीजिए क्योंकि अब मिक्सचर बनेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले साबूदाने का पाउडर डाल लेते हैं। मैंने साबूदाना को बहुत अच्छी तरह पीस लिया है। अब इसके अंदर और भी मसाले जाएंगे, थोड़े से इंग्रेडिएंट और डालेंगे और ये जो साबुत साबूदाने का 1 चम्मच हमने रखा था वो भी इसके अंदर डाल देते हैं। अब यहाँ पे हमने उबले हुए आलू लेने हैं। मैंने इस तरह 2 से 3 आलू लिए हैं उबले हुए। इसको हम इसके अंदर ग्रेट करके डालेंगे। इस तरह आपने अच्छी तरह ग्रेट करना है, बिल्कुल बारीक। इसके अंदर लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए। आप मैश करेंगे तो इसके अंदर गुठलियाँ आ सकती हैं, आप ग्रेट करके डालिएगा। इसी तरह 3 आलू मैं इसके अंदर ग्रेट कर लेती हूँ। आलू हमने इसके अंदर ग्रेट कर लिए हैं। अब इसके अंदर डालते हैं कटी हुई हरी मिर्च। 2 मिर्ची ली है हमने, इनको बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ पे 1 इंच अदरक का टुकड़ा है, उसे भी बिल्कुल बारीक चॉप किया है, उसे डाल लेते हैं। यहाँ पे धनिया पत्ती ली है 2 चम्मच के करीब, उन्हें भी मैंने चॉप करके डाला है। यहाँ पे जीरा डाल देते हैं आधा चम्मच के करीब। अब इसके अंदर नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, मैंने आधा चम्मच डाला है इसके अंदर। अब यहाँ पे लेमन जूस यानी कि नींबू का रस डाल देते हैं, नहीं तो आप चाट मसाले का यूज़ भी कर सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे इसके अंदर गरम मसाला। गरम मसाला से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। अब इन सभी मसालों को हम इसके साथ मिक्स करेंगे और बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट इसके अंदर नहीं जाएंगे। अभी हमने इसको अच्छी तरह गूंथ लेना है, जैसे हम डो बनाते हैं, आटा बनाते हैं, उस तरह बनाइएगा। हाथों से ही होगा ये, चम्मच से अच्छी तरह मिक्स नहीं हो पाएगा। तो मैं अच्छी तरह इसे नीट कर लेती हूँ पहले। अगर आपको थोड़ा ड्राई लगे तो इसमें आलू की क्वांटिटी आप थोड़ी बढ़ा सकते हो या फिर इसके अंदर आप थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने 3 चम्मच मूंगफली ली थी साबुत वाली, उसको अच्छी तरह ग्राइंड कर लिया है। ये जो मूंगफली है ये भुनी हुई थी, भुनी हुई मूंगफली को हमने इसके अंदर पीस कर डाल लिया है। तो ये डो हमारा बिल्कुल परफेक्ट रेडी है। मूंगफली डालने से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। यहाँ पे एक हमने ट्रे ली है, उसको ऑयल से ग्रीस कर लिया है। इसके अंदर इस डो को आप फैलाकर अच्छी तरह हम फ्लैट कर लेंगे बिल्कुल।
डो को बिल्कुल इक्वली आपने फ्लैट करना है। इसके जैसे बर्फ़ी के पीसेस होते हैं वैसे हम कट करेंगे। अगर आप चाहते हो थोड़े गोल आकार के आप snack बनाना तो वो भी बना सकते हो, लेकिन हम इसे आज बर्फ़ी के आकार में बनाएंगे। तो ट्रे के अंदर पहले इसे अच्छी तरह सेट कर लेते हैं। दबाकर सेट किया है मैंने इसे। अब नाइफ़ की हेल्प से इसको कट कर लेंगे। इसके जो पीसेस हैं आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग छोटे बड़े कट कर सकते हैं। पहले मैं कट कर लूँगी, आपको फिर दिखाती हूँ। आप पीसेस हमने इस तरह कट कर लिए हैं। मैं साइज़ में थोड़े छोटे ही कट कर रही हूँ। अब इसमें से हम एक पीस निकाल कर आपको दिखाते हैं। इस तरह ये बहुत ही इक्वल साइज़ के हमने पीसेस कट कर लिए हैं और ये बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं देखने में। आप अगर इन्हें फ्रोज़न करके रखना चाहते हैं तो फ्रोज़न करके भी रख सकते हैं। जब भी आपका मन करे कुछ चटपटा खाने का तो आप फ्राई कर लीजिए। तो लीजिए, सारे पीसेस मैंने ऐसे निकाल लिए हैं। अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। जो ऑयल है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। मीडियम फ्लेम पे हमने इसको गर्म किया है। अब हम वन बाय वन पीसेस इसके अंदर डालते हुए फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह। और इनका जो कलर है अच्छा सा गोल्डन आना चाहिए तो ही ये क्रिस्पी होते हैं और ये टेस्टी भी लगते हैं। तो इन्हें वन बाय वन डालते हुए हम इन्हें क्रिस्पी होने तक अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल एक साइड से जब थोड़ा सा कलर आ जाएगा तब इसे टर्न कर दीजिए। जब ये कच्चे हों तब आप इन्हें टर्न मत कीजिएगा, नहीं तो ये बीच में टूट जाएंगे ऑयल के। एक साइड से कलर आने पे ही आपने इनको टर्न करना है। तो लीजिए, ये हमारे बहुत ही बढ़िया स्नैक्स बन रहे हैं। अब हम इन्हें अच्छा सा कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। तो ये हमारा जो snack का कलर है ये परफेक्ट आ चुका है। अब हम इन्हें ऑयल में से निकाल लेंगे। नैपकिन के ऊपर निकालिएगा ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा एब्जॉर्ब हो जाए उसके ऊपर। अब हमारे ये snack बनकर तैयार हो गए हैं। इसी तरह हमने नेक्स्ट लॉट को भी फ्राई कर लेना है। जितने भी लॉट आप फ्राई करना चाहते हैं कर लीजिए और फिर आप इसे हम बाद में सर्व करके आपको दिखाएंगे। तो लीजिए, ये स्नैक्स भी हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें सर्व करेंगे। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, इमली की चटनी के साथ, नारियल की चटनी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे।
आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। तो लीजिए, ये सारे स्नैक्स हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं और उतने ही ये हेल्दी भी होते हैं। आप एक बार बनाएंगे तो आपके घर में सबको ये पसंद आएंगे। तो लीजिए, एक बाइट ही आपके लिए है। और आपको यह अगर recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
अगर आपको कोई recipe चाहिए होती है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। आगे हम आपके साथ बहुत सारी रेसिपीज़ लेकर आएंगे जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. आगे मिलते हैं किसी नई recipe के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा।